रेसलिंग फेडरेशन वर्सेस पहलवान, भारत की कुश्ती में तूफान, उत्पीड़न और जान से मारने की धमकी,
जो कोचेज होते हैं वो खुद लड़कियों का शोषण करते हैं, महिला कोचों के साथ में बुरा बर्ताव करते हैं।
खतरे में कुश्ती संघ के हेड की कुर्सी।
अध्यक्ष जी ने खुद पता नहीं कितनी लड़कियों का शोषण किया है आज तक। मैं 10 से 20 लड़कियों के नाम बता सकती हूँ।
क्या है सनसनीखेज इल्जामों का सच? बहत्तर घंटे में कुश्ती संघ से जवाब तलब। कुश्ती संघ की पिटी भद्द। लखनऊ में वुमेन कोचिंग कैंप रद्द।
अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको ही बेच दें। सावधान, ffreedom app को डाउनलोड करें, बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए।
जंतर मंतर पर डटे चैंपियन, कैसे निकलेगा सॉल्यूशन?
नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी और आज सबसे पहले बात होगी हमारे देश के खिलाड़ियों की। जी हां, दिल्ली के जंतर मंतर पर देश के दिग्गज पहलवानों का फेडरेशन से दंगल का आज दूसरा राउंड शुरू हो रहा है। अब से थोड़ी देर के बाद पहलवानों का धरना एक बार फिर शुरू होगा। लेडी रेसलर्स के यौन शोषण के आरोपों पर सरकार एक्शन में आ गई है। खेल मंत्रालय ने बहत्तर घंटे के अंदर डब्ल्यूएफआई यानी wrestling federation of India से जवाब मांगा है। यौन शोषण के आरोपों की वजह से लखनऊ में होने वाला कैंप रद्द कर दिया गया है। ओलंपिक, वर्ल्ड चैंपियनशिप और एशियन गेम्स में मेडल जीतकर देश का नाम रोशन करने वाले रेसलर्स के दिल्ली की कड़कड़ाती हुई ठंड में खुले मैदान में धरने पर बैठने से हड़कंप मच गया। आरोप है कि फेडरेशन के अध्यक्ष और कोच लड़कियों का शारीरिक शोषण करते हैं। नेशनल कैंप्स में लड़कियों का सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन होता है। जानबूझकर लड़कियों को परेशान किया जाता है और जुबान खोलने पर जान से मारने तक की धमकी दी जाती है। सबसे पहले हम आपको वो तस्वीर दिखाते हैं जिसने देश को हैरान कर दिया है। जिन खिलाड़ियों को देश ने ओलंपिक और एशियन गेम्स में मेडल लेते हुए देखा, देश का गौरव, देश का मान बढ़ाते हुए देखा, वो धरने पर बैठे हैं। आरोप बहुत चौंकाने वाले थे। टोक्यो ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले बजरंग पूनिया, रियो ओलंपिक्स में कांस्य पदक जीतने वाली साक्षी मलिक, एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीतने वाली vinesh phogat समेत एक दर्जन पहलवान इस वक्त धरना दे रहे हैं। धरना कल शुरू हुआ, आज भी जारी रहेगा।
देश के दिग्गज खिलाड़ियों ने जो आरोप लगाए एक एक करके वो आपके सामने रखते हैं। फेडरेशन के अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के कैसरगंज से बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने अपना पक्ष इस पूरे मामले पर रखा है। उन्होंने ये कहा कि ये सारे आरोप झूठे हैं, अगर गुनाह साबित होता है तो वो फांसी पर भी चढ़ने के लिए तैयार हैं। आरोपों पर खेल मंत्रालय ने कुश्ती फेडरेशन से जवाब भी मांगा है। अब आरोप क्या हैं वो आप सुनिए, जो उन्होंने रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष और कोच पर लगाए हैं। इन आरोपों ने देश को हैरान करके रख दिया है।
जो कोचेज होते हैं वो खुद लड़कियों का शोषण करते हैं, महिला कोचों के साथ में बुरा बर्ताव करते हैं। नेशनल कैंप्स में जो कोचेज होते हैं, सभी कोच नहीं हैं उसमें, लेकिन कुछ कोचेज हैं जो फेडरेशन के खास हैं, जो खुद शोषण करते हैं, महिला कोचों के साथ में गलत व्यवहार करते हैं और उसके बावजूद भी वही चीफ कोच नेशनल कैंप में लगाए गए हैं।
एक सेक्सुअल हरासमेंट
मतलब आप सेक्सुअल हरासमेंट की बात कर रहे
जी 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 जी
एक आपने कोचेस की बात बोली, दूसरा और जो डिमांड।
जी। और वही कोचेज जो कैंप में लड़कियां होती हैं उनके साथ में बातचीत करवाते हैं लड़कियों की शोषण करवाने के लिए ही। और अध्यक्ष जी ने खुद पता नहीं कितनी लड़कियों का शोषण किया आज तक। अध्यक्ष जी उनके साथ में शोषण करते हैं और पता नहीं हजारों लड़की, हजारों तो नहीं बोलूं मैं, सौ लड़कियां। और मैं यहाँ पे जो लोग लड़कियां बैठी हैं उसमें से एक दो लड़की के साथ भी ये घटना हुई है।
एथलीट्स भी उसमें शामिल है विनेश।
हैं?
और इतनी कम से कम मैं दस से बीस लड़कियों के नाम बता सकती हूँ नेशनल कैंप में जो मैंने आज तक दस सालों में जो देखा, जिन्होंने अपनी स्टोरी मेरे को बताई है।
नाम भी बताया जाएगा।
vinesh phogat ने आरोप लगाए, उनका साक्षी मलिक ने समर्थन किया। साक्षी मलिक ने कहा कि हमारी फेस वैल्यू है, इसलिए हम उन पीड़ित लड़कियों की आवाज बनकर सामने आए हैं।
हम सिर्फ एक चेहरा है उनके कि हमारे फेस वैल्यू है, इसीलिए हम उनके लिए आए हैं। लखनऊ कैंप क्यों है? हमारी राजधानी के इर्द गिर्द लगाओ कि बाय फ्लाई करना हो तो हम इजीली कर सकते हैं।
क्या बोलते हैं सोनीपत में जो
लेडी रेसलर्स के साथ धरने पर बैठे बजरंग पूनिया ने भी फेडरेशन पर सवाल उठाया और ये साफ साफ कहा कि जब तक अध्यक्ष को हटाया नहीं जाता रेसलर्स कोई टूर्नामेंट नहीं खेलेंगे।
हम कोई भी टूर्नामेंट नहीं खेलेंगे, चाहे क्योंकि हम अपनी कुश्ती का भविष्य अंधकार में नहीं डाल सकते। अगर हमने आवाज़ उठाई है तो हम अपनी कुश्ती को दोबारा से जिंदा करवा के ही छोड़ेंगे, चाहे उसके लिए हमें कुछ भी करना पड़े,
तो आप ये कह रहे हैं जब तक wfi president को नहीं हटाया जाता है आप में से कोई भी किसी भी कंपटीशन में पार्ट नहीं लेगा।
कोई भाग नहीं लेगा।
नहीं।
देश के दिग्गज पहलवानों ने जो आरोप लगाए हैं उन पर रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह ने पॉइंट टू पॉइंट जवाब दिया। बृजभूषण शरण सिंह ने कहा कि एक भी रेसलर का यौन उत्पीड़न नहीं हुआ, सारे आरोप झूठे हैं, आरोप साबित हुए तो वो फांसी पर लटकने के लिए तैयार हैं। बृजभूषण शरण सिंह ने दावा किया कि उनके खिलाफ साजिश की जा रही है और ये साजिश एक उद्योगपति ने रची है।
हरासमेंट हुआ या नहीं हुआ?
हाँ,
कतई नहीं हुआ, कतई नहीं हुआ। एक भी सामना कर दे तो मैं फांसी पर लटक जाऊंगा।
दूसरा सवाल,
यौन शोषण कोई यौन शोषण जैसा क्यों लगाएगा?
नहीं हुआ। नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ।
सर, वो कह रहे मोदी जी को
बार बार और सर एक या दो नहीं, कई रेसलर्स
नहीं हुआ। नहीं हुआ, नहीं हुआ। एक भी रेसलर खड़ा कर दो, एक भी रेसलर खड़ा कर दो। इसमें किसी बहुत बड़े आदमी का हाथ भी है।
आपको लगता है साजिश है?
आपको लगता है साजिश है?
हाँ, बहुत बड़ी साजिश है।
कौन लोग हैं साजिश के पीछे?
कोई उद्योगपति है।
सर, कौन है वो बड़ा आदमी?
कोई उद्योगपति है।
बृजभूषण शरण सिंह ने उन आरोपों से पल्ला झाड़ा, ये कहा कि आरोप सही साबित पाए गए तो वो फांसी पर लटक जाएंगे।
आ, नहीं देखो, आ, मना तो करेंगे, अभी वही बात है कि ऐसे कैसे एक्सेप्ट कर लेंगे कि हाँ मैंने वो किया है, ऐसे हाँ तो कोई भी नहीं भरेगा। बाकी जो भी एलिगेशंस लगाए गए हैं वो बिल्कुल सच है और आ, हम रिक्वेस्ट करेंगे कि अपने प्रधानमंत्री सर से और गृह मंत्री सर से कि वो हमें टाइम दें और फिर हमें उनके आगे अपनी पूरी स्टोरी को बताएं।
आरोपों के पीछे साजिश बताने के बाद बृजभूषण शरण सिंह के धरने की वजह भी बताई और सारा दोष मेडल विजेता बड़े प्लेयर्स पर लगा दिया।
ये ओलंपिक पदक विजेता हैं, उसमें हमारा भी सहयोग है, लेकिन ओलंपिक के बाद इन्होंने एक भी राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भाग नहीं लिया। ये जितने वहां पर बैठे थे सबने भाग नहीं लिया और सब गवर्नमेंट के टॉप स्कीम का फायदा उठा रहे हैं। और जब राष्ट्रीय प्रतियोगिता की बात आती है, राष्ट्रीय ट्रायल की बात आती है, तो इनकी तबीयत खराब हो जाती है। और जब इंटरनेशनल कोई टूर्नामेंट होता है, इनकी तबीयत ठीक हो जाती है। तो अभी फेडरेशन ने एक निर्णय लिया कि, और दुनिया के हर देश में लागू है, कि चाहे ओलंपिक विजेता हो चाहे वर्ल्ड का मेडलिस्ट हो, उसने नेशनल खेलना पड़ेगा। और अगर वो नेशनल नहीं खेलता है, अगर उसको चोट है, बीमार है, तो उसका मेडिकल चाहिए। कोई मेडिकल नहीं दिया कि हम क्यों नहीं खेलना चाहते हैं। ये लोग चाहते हैं कि हम ओलंपिक के पदक विजेता हैं, हमारे पास मेडल है, हमारा ट्रायल ना कराया जाए और ज़्यादातर हमको बिना ट्रायल के बाहर भेजा जाए।
मांग प्रेसिडेंट को हटाना चाहिए, डब्ल्यूएफआई को चेंज होना चाहिए पूरा।
बस आपकी मांग यही है?
बस यही मांग, जी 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 बिल्कुल मांग है।
सरकार हमेशा सपोर्ट करती रही है खिलाड़ियों का, है ना, और आपका भी सपोर्ट करती है, तो आपको पूरी उम्मीद है कि वहाँ से सपोर्ट मिलेगा?
जी उम्मीद है, तभी हमारी इतनी हिम्मत आई है कि हम इतने सालों बाद आए हैं, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री जी ने जब मेरी बात सुनी थी तभी बहुत सारे खिलाड़ियों में हिम्मत आई थी।
आप यहीं पर रहेंगे?
हम इधर ही हैं जी, हम इधर ही हैं जी, यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे जब तक हमारी
आपने काफी सीरियस।
खिलाड़ी यौन शोषण का आरोप लगा रहे हैं। जवाब में फेडरेशन के अध्यक्ष उनका नाम पूछ रहे हैं जिनका शोषण हुआ है। फेडरेशन के अध्यक्ष की इस मांग पर बजरंग पूनिया ने जवाब दिया।
कि जो भी आरोप लगाए गए हैं बिल्कुल निराधार है। अगर इस प्रकार से शिकायत मेरे खिलाफ थी या इस प्रकार से शिकायत हमारे किसी कोच के थी तो इनको पहले आना चाहिए था और अच्छा होता कि ये नाम लेकर के भी आते कि किस खिलाड़ी के साथ चीफ कोच ने बदसलूकी की है या किस कोच के साथ brijbhushan singh ने बदसलूकी की है या किस कोच के साथ फेडरेशन बदसलूकी की है, ये नाम लेकर के आना चाहिए। और आपके मीडिया के माध्यम से मैं आग्रह करना चाहता हूं कि अगर वोटिंग करा दीजिए, अभी वोटिंग करा दीजिए, अपने चैनल पर वोटिंग करा दीजिए कि देश के खिलाड़ियों का क्या मूड है, तो सत्तानवे और तीन परसेंट का रेशियो आएगा। तीन परसेंट खिलाड़ी इनके साथ नहीं है, सत्तानवे परसेंट खिलाड़ी जो है फेडरेशन के साथ है। क्योंकि मैंने अपना खून पसीना लगा करके इसको सींचा है, कहाँ से कहाँ घसीट करके इस फेडरेशन को हम लाए हैं। हम पैसा खाने के लिए नहीं बैठे हैं, हम पैसा लगाते हैं, हम अपने पास से पैसा लगाते हैं, एक एक खिलाड़ी का दुख तकलीफ पूछते हैं।
शरण सिंह कि अगर आरोप सही हुए तो मैं फांसी पर लटक जाऊंगा।
चलो देखिए, वो तो अभी आरोप लगाए हैं और वो लड़कियां भी हैं हमारे साथ में, तो वो आरोप झूठे तो हैं नहीं, तो वो अगर झूठे होंगे तो भाई वो सामने आ जाएंगे आप लोगों के। पर हम खुलासा इसलिए, नाम का खुलासा इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि खुद की इज्जत भी है और लड़कियों की इज्जत, अगर इज्जत ही चली जाएगी तो फिर क्या बच जाता है। तो हम चाह रहे हैं कि जो एक बार प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी के सामने बैठ के आराम से हम अपना मुद्दा रख सकें।
और इस वक्त जंतर मंतर से पवन नारा हमारे साथ, हमारे सहयोगी लाइव जुड़ गए हैं। पवन, देखिए दोनों के अपने अपने आरोप हैं। अगर हम इन तमाम खिलाड़ियों की बात कहें तो वो ये कह रहे हैं कि हमें बस बृजभूषण शरण सिंह को उनके पद से हटाना है। क्या वो कोई निष्पक्ष जांच की मांग कर रहे हैं या फिर जांच से इतर वो ये कह रहे हैं कि वो अपना पद छोड़े तभी आगे बात हो?
देखिए, दोनों बातें खिलाड़ियों की तरफ से कही गई हैं। जांच की मांग भी की गई है और कहा गया है कि निष्पक्ष जांच हो, इस, इसलिए वो अपना पद छोड़ें। खिलाड़ियों ने कहा था कि वो जंतर मंतर पर बने रहेंगे। सुबह 10 बजे आने का वक्त दिया था, कुछ देर में खिलाड़ी यहां पहुंचेंगे। अभी भी मंच लगा हुआ है लेकिन खाली है, खिलाड़ी नहीं आए हैं। लेकिन सबके मन में शंका है कि ओलंपिक के पदक विजेता अगर इस तरह से प्रदर्शन कर रहे हैं, कुछ आरोप लगा रहे हैं, तो जांच बनती है। वहीं बृजभूषण सिंह की तरफ से कहा गया है कि ये इंटरनेशनल मेडल विनर्स हैं, कानून या रूल्स को नहीं मानते और इसीलिए वो उनको निशाना बना रहे हैं। यानी आरोप और प्रत्यारोप दोनों तरफ से लग रहे हैं। और अब इस पूरे मामले में निष्पक्ष जांच के बाद ही कुछ स्पष्ट कहा जा सकता है। लेकिन खिलाड़ी कह रहे हैं अगर कोई जांच कमेटी बनती है तो उसके सामने जरूर बताएंगे कि किन किन का शोषण हुआ है, लेकिन वो सार्वजनिक मंच पर ये नहीं बताना चाहते कि किन महिलाओं का शोषण हुआ है।
हम्म
और अगर शोषण के आरोप लगते हैं तो बेहद गंभीर आरोप हैं, सिर्फ आरोप नहीं।
फेयर इनफ पवन, ये बिल्कुल ठीक है ये बात तो कि जब कमेटी बनेगी और जांच होगी तो उस कमेटी के सामने वो तमाम खिलाड़ी आएंगे जिनका शोषण हुआ है, ऐसे पब्लिकली वो क्यों नाम ले। लेकिन ये जो लखनऊ में होने वाला कैंप रद्द किया गया, इसके पीछे खिलाड़ियों ने कहा कि क्यों नहीं राजधानी के आसपास आप कहीं पर कैंप लगाते हैं, क्यों आप वहां लखनऊ में जाकर कैंप लगा रहे हैं, और ये कैंप भी रद्द कर दिया गया।
इसके तर्क में इन तमाम खिलाड़ियों का क्या कहना है?
देखिए, बहत्तर घंटे का वक्त दिया गया है खेल मंत्रालय की तरफ से wrestling federation of India को इन सब आरोपों पर अपना जवाब दाखिल करने के लिए, और इस बीच स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की तरफ से ही ये कैंप को रद्द किया गया है। जो आरोप है खिलाड़ियों का वो ये है कि सारे कैंप लखनऊ में ही क्यों आयोजित होते हैं, क्योंकि वहां पे बृजभूषण सिंह का घर है, इस तरह के आरोप लगे हैं। हालांकि बृजभूषण सिंह कहते हैं कि मैं साल में सिर्फ एक बार घर जाता हूं। जब लखनऊ में नेशनल कैंप होने पर आरोप लगे तो सबसे पहले खेल मंत्रालय की तरफ से उस नेशनल कैंप को रद्द किया गया और बहत्तर घंटे में wrestling federation of India से जवाब मांगा गया है।
आ, ले, लेकिन ये जो बृजभूषण कह रहे हैं, उनका पक्ष ये कहता है कि जितने सीनियर खिलाड़ी हैं वो कभी भी जांच के लिए नहीं जाते हैं, लेकिन जैसे ही कोई टूर्नामेंट होता है, इंटरनल टूर्नामेंट होता है तो उसके लिए आ जाते हैं, कभी असेसमेंट में वो भाग नहीं लेते हैं। तो ये ऐसा लग रहा है कि जो सीनियर खिलाड़ी हैं और जो बृजभूषण हैं उन दोनों के बीच का टसल है।
बिल्कुल मीनाक्षी, आपने ठीक कहा। ये जो आरोप बृजभूषण सिंह से ने लगाया है ये पहले भी आता रहा है और बहुत से जो खिलाड़ी नेशनल लेवल पर कंपीट करना चाहते हैं, ट्रायल्स का हिस्सा लेते हैं, वो भी आरोप लगाते रहे हैं कि जो खिलाड़ी ओलंपिक खेल कर आते हैं वो ट्रायल का हिस्सा नहीं होता। आपको याद होगा सुशील कुमार के साथ भी ऐसा ही हुआ था, जब वो ओलंपिक जाने वाले थे तो ट्रायल में कहा गया था कि कोटा जो मिलता है वो पहलवान को अपने दम पर मिलता है। जब आप क्वालिफिकेशन अपने दम पर हासिल करते हैं तो पहलवानों का तर्क ये होता है कि अगर क्वालिफिकेशन हमने देश के लिए हासिल किया है, हमने हासिल किया है, तो उस पर पहला हक हमारा होना चाहिए। जबकि फेडरेशन की तरफ से तर्क दिया जाता है कि कोटा भले ही आपने जीता हो, लेकिन ये कोटा देश का है और फेयर ट्रायल के जरिए ही खिलाड़ी का चुनाव होना चाहिए, जिससे तय हो कि ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा। तो ये कोई नया टकराव नहीं है, ये कई सालों से, लगभग 2010-11 से हम सुनते आ रहे हैं। ये टकराव हर बार होता है जब कोई खिलाड़ी एक पर्टिकुलर वेट कैटेगरी में ओलंपिक का कोटा जीत कर आता है तो खिलाड़ी का दावा ये होता है कि ये कोटा मैंने जीता है, इस पर मेरा हक है। जबकि फेडरेशन की तरफ से दलील दी जाती है कि राष्ट्रीय स्तर पर जो ट्रायल्स होते हैं उसका विजेता उस कोटे में भारत को रिप्रेजेंट करे।
आ, पवन, अगर जितने युवा खिलाड़ी हैं, युवा रेसलर्स हैं, अगर उनसे आपकी बातचीत हो पाए हो तो आ, आ, उनका क्या मानना है? क्योंकि देखिए सीनियर खिलाड़ी जो हैं, अब साक्षी मलिक को ही हम सुन रहे थे, उन्होंने IndiaTV के कैमरे पर कहा कि हम तो फेस हैं, वो जो परेशान हैं वो सामने नहीं आ सकते, हमारी फेस वैल्यू है, इसलिए हम ये बात कह रहे हैं, हम उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। लेकिन अगर आपकी किसी और युवा खिलाड़ी से बात हुई हो तो उनका क्या कहना है? क्या वाकई में फेडरेशन के अंदर इतनी ज्यादा समस्याएं खड़ी हो गई हैं कि आज हमारे देश के गौरव को यूं सड़क पर बैठना पड़ रहा है?
अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको ही बेच दें। सावधान, फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें, बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए।
मीनाक्षी, देखिए सीधी सी बात है, जो जूनियर खिलाड़ी होते हैं उनके सामने पूरा अपना खेल करियर होता है, वो इस तरीके से मीडिया से बात नहीं करते हैं। अब जब ओलंपिक मेडल विनर यहां सड़क पर आए, अपनी बातें रखी, तब इस बारे में चर्चा हो रही है, वरना एसोसिएशन में कई बार शोषण की बातें आती हैं, शारीरिक नहीं लेकिन अपॉर्चुनिटी का शोषण या फिर डाइट ना मिलना या कोच से सहयोग ना मिलना या फिजियोथेरेपिस्ट ना मिलना, इस तरह की शिकायतें स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट को लगातार मिलती रहती हैं, लेकिन बड़े तौर पर कोई भी सामने आकर इस तरह के आरोप नहीं लगाता। ये पहली बार है जब आरोप लगा है। हालांकि जिस तरीके से wrestling federation of India के अध्यक्ष कह रहे हैं कि इसके पीछे राजनीतिक साजिश है, तो दोनों तरफ से जो बातें कही जा रही हैं वो सिर्फ बातें हैं जब तक सबूत सामने ना आए। तो अब इसका एक कंक्लूजन ये होगा कि अगर कोई जांच होती है तो जांच कमेटी के सामने अगर जूनियर खिलाड़ी आकर अपनी बात रखते हैं तो जरूर इन आरोपों में वजन ऐड होगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।